Hello everyone, welcome to the Girls Power Pooja. और दोस्तों मैं हूं पूजा। फ्रेंड, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे बचत करने के बारह आसान तरीके। सो फ्रेंड, बचत के ऊपर मैंने बहुत सारी वीडियो अपलोड कर दी और आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आ रही है। मेरे पास कमेंट्स आते हैं कि मैं और सारी टिप्स और ट्रिक्स दूं आपको money saving के ऊपर। सो देखिए, वीडियो देखने से या फिर ट्रिक्स सुनने से आपको कोई भी फ़ायदा नहीं होगा जब तक आप उसे अपने ऊपर लागू नहीं करते हो। ठीक है, आप money saving तभी कर पाओगे जब आप उस चीज़ पर अमल करोगे, उसको अपने ऊपर अप्लाई करोगे कि मैंने कौन-कौन सी टिप्स और ट्रिक्स दी है। ये डिफरेंट भी है और बहुत सारे लोग इसे अप्लाई भी कर सकते हैं, इजी भी है ये। आप लोगों को अलग-अलग तरीके से टिप्स बताऊंगी मैं और आप लोग इसे अलग-अलग तरीके से अप्लाई कर सकते हो। ज़रूरी नहीं कि मैं जैसा बताऊं वैसा ही आप सेम करो, आप उससे मिलता-जुलता भी कर सकते हो या फिर डिफरेंट तरीके से भी आप पैसे सेव कर सकते हो। और हाँ, मैं सेविंग में कोई भी प्रोफेशनल नहीं हूँ, मैं अपनी जैसे सेविंग करती हूँ सेम उसी ट्रिक्स आपको बताती हूँ और वही तरीका आप तक मैं पहुँचाती हूँ। सो फ्रेंड, अगर आपको वीडियो अच्छी लगेगी please video को एक लाइक कीजिएगा। सो फ्रेंड, मैंने कुछ इस तरीके से यहाँ पे देखिए आप नोट डाउन कर लिया है, मैंने ट्वेल्व टिप्स यहाँ पे लिखी है और इन सब टिप्स को मैं आपको डिटेल में बताऊंगी। जैसे फर्स्ट है पैसे बचाने के बारह तरीके हैं ये, ठीक है। तो पहला है इसमें अपने वेतन या कमाई के आधार पर खर्च तय करें। दोस्तों, इस चीज़ को हम बहुत सीरियसली नहीं लेते हैं, बहुत लाइटली लेते हैं कि आ, हमें होता है ना कि हमारा पेमेंट आ गई है या फिर हमारी पेमेंट आने वाली, उससे पहले ही हम खर्च कर देते हैं। अगर हमारी महीने की सैलरी पचास हज़ार रुपये है तो हम बगैर बजट बनाए हुए, बगैर सोचे हुए अपने वेतन से ज़्यादा का खर्च कर देते हैं। तो इस चीज़ को हमें अपने कंट्रोल में करना है। जितना हमारा वेतन या कमाई है उसी के आधार पर हमें खर्च करना है। अगर हमारी सैलरी पचास हज़ार है तो हमें कोशिश करें कि आप तीस से पैंतीस हज़ार या फिर लास्ट चालीस हज़ार रुपये तक ही आप खर्च करें उसमें, ठीक है। आप दस हज़ार रुपये सेविंग करें उसमें। अगर आप दस नहीं कर सकते हो तो पाँच तो ज़रूर करो आप। तो फर्स्ट ये और बहुत ज़्यादा इजी है, आप लोग इसे अप्लाई भी कर सकते हो। बात करते हैं सेकंड की, ये थोड़ा डिफिकल्ट है, जैसे कि धर्म पत्नी से अपनी कमाई शेयर करें। बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो बताते नहीं हैं। तो देखिए, जो वाइफ होती हैं वो हमारी लाइफ का एक इंपॉर्टेंट हिस्सा होती हैं। इससे ज़्यादा उन्हें नॉलेज होता है कि कौन सी चीज़ें कब लेनी है, कौन कहाँ पर है और कितनी ज़रूरत है घर के मेम्बर्स को। तो आप अपनी अगर वाइफ से आप शेयर करोगे तब जब वो मार्केट जाएंगी या फिर कोई भी शॉपिंग वगैरह करेंगी तो अपना बजट बना लेंगी वो, उनको पता चल जाएगा कि हमारी इनकम इतनी है और इसी के अंदर हमें करना है। क्योंकि जो लेडीजें होती हैं वो बचत को बहुत ज़्यादा सीरियसली लेती हैं और बहुत छोटी छोटी बचत से वो एक बड़ा अमाउंट क्रिएट कर लेती हैं। तो आप लोग अपनी धर्मपत्नी से भी अपनी कमाई शेयर कर सकते हो। अगर आप शादीशुदा नहीं हो तो आप खुद भी अपनी सेविंग कर सकते हो, अपने आप प्रोफेशनल इस चीज़ को अपने ऊपर अप्लाई कर सकते हो। फ्रेंड, बात करते हैं थर्ड की, तो यह दिखावे से खुद को और अपने परिवार को बचाएं। तो आजकल की जनरेशन का सबसे बड़ी यही प्रॉब्लम है, एक दूसरों को दिखाने के लिए वो इतना ज़्यादा मनी स्पेंड कर देते हैं कि उनको खुद नहीं पता होता कि हमारा बजट कितना है, हमें पॉकेट मनी कितनी मिलती है, फिर हमारी सैलरी कितनी है, ठीक है, हमारी इनकम कितनी है, और इतना ज़्यादा वो एक्सपेंस कर देते हैं कि बाद में उनको पछताना पड़ता है कि काश मैं पहले समझ गया होता, काश मैंने मनी सेविंग कर ली होती। तो कहते भी है ना कि सबसे बड़ा रोग क्या कहेंगे लोग, ठीक है। तो आप दिखावे को मत कीजिए, आप अपने ऊपर खुद अप्लाई कीजिए। ज़रूरी नहीं कि आप किसी शादी पार्टी में जा रहे हो तो सबके लिए नए कपड़े लो आप। अगर आपके पास पहले भी किसी आपने फंक्शन वगैरह में नए कपड़े लिए तो आप उसे भी पहन सकते हो, जिससे कि आपकी थोड़ी मनी सेविंग भी हो जाएगी, आप दिखावे से भी बच जाओगे। और आपके, आप अपने ऊपर भी इसे अप्लाई कीजिए, अपने, अपने बीबी के ऊपर, अपने ऊपर या फिर अपने बच्चों को भी यही संस्कार दीजिए कि किसी को दिखाने के लिए हमें कभी भी वो काम नहीं करना चाहिए जो हम करना नहीं चाहते हैं, ठीक है। बात करते हैं फोर की है, खरीदारी से पहले कौन-कौन से खर्चे जरूरी हैं उनकी लिस्ट बनाएं। बहुत बार ऐसा होता है कि अगर मैं मार्केट कुछ भी लेने गई हूँ, चाहे वेजिटेबल्स हों, क्लॉथ हो या फिर कोई भी नेसेसरी आइटम्स हों, ठीक है, अगर उनको मैं परचेज करने गई हूँ, अगर मैंने लिस्टिंग नहीं की है तो मैं बहुत सारा सामान ऐसा उठा लाती हूँ जिसकी मुझे ज़रूरत नहीं पड़ती है या फिर नहीं होती है, और घर आके हमें पता चलता है कि हमने ये चीज़ क्यों परचेज किया, काश मैं लिस्ट बना के लेके गई होती तो हमारे पैसे बच जाते और ये जो एक्स्ट्रा हमारे पास सामान आ चुका है ये ना आता और रखने की बड़ी दिक्कत होती है। बात करते हैं फाइव की, घर की अनावश्यक लाइटें हमेशा बंद रखें। देखिए हमारी लाइफ का सबसे बड़ा हिस्सा ये भी है क्योंकि हमारे पैसे ज़्यादातर इसी में भी चले जाते हैं। बहुत सारे घर के मेंबर्स ऐसे होते हैं जो अगर हैं रूम के अंदर तब भी लाइट ऑन है, अगर नहीं है तब भी ऑन है वो, अगर वो है घर में तब भी फ़ैन ऑन है, अगर नहीं है तब भी ऑन है वो, अगर वो कहीं काम कर रहे हैं, कहीं बिजी हैं तब भी वो टीवी ऑन करके रखते हैं। तो आप अगर नहीं हो वहाँ पर, आपको नहीं है नीड, तो आप लाइट को ऑफ कर दो, जिससे कि आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल जो है वो कम आएगा, ठीक है, आपके बजट में भी रहेगा और आपका जो इसमें थोड़ा सा पैसा वो आप बचा सकते हो। बात करते हैं सिक्स की, तो ये है शॉपिंग करने से पहले प्राइस कंपैरिजन करें। सो फ्रेंड, कंपैरिजन करने के लिए आप ऑनलाइन ले सकते हो, ऑफलाइन पे ले सकते हो। अगर आप कोई भी ग्रॉसरी वगैरह लेने जा रहे हो, मॉल से लेकर के आप डायरेक्टली ग्रॉसरी स्टोर से उसे परचेज करो। इससे क्या होगा कि रेट भी कम रहेगा और मॉल्स वगैरह में थोड़ा डिब्बा बंद आता है प्रोडक्ट या फिर पैकेट बंद आता है, आप दुकान पर लोगे के तो फिर वहाँ पे लूज आपको मिल जाता है, उसका प्राइस भी थोड़ा कम रहता है और डायरेक्टली वो किसानों के यहाँ से आता है। ऐसा नहीं है कि पहले उसे ख़रीदा गया है, फिर पॉलिश की गई है, फिर उसे पैक किया गया है, नहीं, वो एकदम पूरा क्लियर होता है, एकदम प्योर होता है। तो आप लोग ज़्यादातर कंपेयर करो शॉपिंग करने से पहले प्राइस का भी और अपने प्रोडक्ट का भी कि आप अच्छा परचेज कर रहे हो, क्या ले रहे हो क्या नहीं, ठीक है।
बात करते हैं सेवन की है, उपयोग की हुई वस्तुएँ खरीदें। तो मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप कपड़े खरीदो या फिर कुछ भी खरीदो। देखो, ज़्यादातर बचत करना भी लोग कंजूसी का वो दे देते हैं कि भाई ये कंजूस है या फिर ये कुछ भी खर्चा नहीं करता है। तो ज़रूरी नहीं कि आप हर एक चीज़ नई लो या फिर हर एक चीज़ पुरानी लो। आप एग्जाम्पल के लिए आप कार ले सकते हो, अगर आपको ड्राइविंग नहीं आती, आप न्यू कार लेने के बजाय आप पुरानी कार लीजिए, सेकेंड हैंड कार लीजिए। इससे कि आपको मेंटेनेंस का खर्चा बहुत कम रहेगा, ठीक है, आपका बजट बहुत ज़्यादा कम हो जाए। ढाई लाख रुपए की कोई भी गाड़ी ले लो सेकेंड हैंड, ठीक है, उसके बाद आप उसको थोड़ा सा रिपेयर करवा लो, मेंटेनेंस करवा दो उसका, जिससे कि आपका ढाई से तीन में ही पूरा काम हो जाएगा, आपको ज़्यादातर पैसे वेस्ट नहीं करने पड़ेंगे। आप इस चीज़ को भी अप्लाई कर सकते हो। एज एग्जाम्पल बताऊँ मैं, कार हो गया, फ़ोन हो गया, ठीक है, फर्नीचर भी हो गए, इसके लिए बेस्ट ऑप्शन है ओएलएक्स एंड क्विकर, ये दोनों एप्लीकेशन आप इंस्टॉल कर सकते हो, ठीक है। इस पे आप बेच भी सकते हो अपने घर की पुराने सामान और आप खरीद भी सकते हो। फ्रिज वगैरह हो गई, आप नहीं नई लेना चाहते हो, आपका बजट नहीं है पंद्रह से बीस हज़ार रुपये का, तो आप पाँच से छः हज़ार रुपये का कोई भी ओल्ड फ्रिज ले लो, जो काम सेम करेगा बट थोड़ा ओल्ड रहेगा, कोई बात नहीं, आप पेंटिंग वगैरह करा करके आपका छः से सात हज़ार रुपये खर्चा आ जाए, जिसमें आप अच्छी खासी सेविंग कर सकते हो। बात करती हूँ मैं एट नंबर की, ये है जियो और इंटरनेट का उपयोग करें। जैसे कि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि वो चलो केबल वाला है कोई बात नहीं, लेकिन वो पैक ले लेते हैं, जैसे नेटफ्लिक्स वगैरह ले लिए या फिर कोई वाईफाई लगवा दिए। तो आप जियो और इंटरनेट का यूज करो, ज़्यादातर सब्सक्रिप्शन वगैरह मत लो। आप सर्च करके यूट्यूब पर वीडियो देख सकते हो जो भी आपको देखना हो, ठीक है। बात करते हैं नाइन नंबर की है, खरीदारी से पहले ऑफ़र या कूपन भी देखें। देखिए हम कई बार ऐसा करते हैं, ऑनलाइन जब पेमेंट करते हैं फ़ोन पे, पेटीएम वगैरह से, तो क्या होता है हमें एक कूपन मिलता है, ठीक है, एक सरप्राइज मिलता है हमारे रहता है, तो उसमें कूपन होता है कि एजियो से शॉपिंग कर लो, इतने परसेंट ऑफ रहेगा आपको, एक्स्ट्रा कूपन मिलता है क्योंकि कंपनी प्रोवाइड नहीं करती है, बट जैसे अगर किसी एप्लीकेशन के थ्रू हम पेमेंट वगैरह करते हैं तो डोर डायरेक्टली हमें कूपन देते हैं, तो उसको भी आप यूज कर सकते हो और आप ऑफ़र को भी पता कर सकते हो। आप इसके लिए मॉल्स ले सकते हो, ग्रॉसरी स्टोर ले सकते हो, या फिर आप स्टॉक भी ले सकते हो। जैसे कि दीपावली पे आप थोड़ा ज़्यादा सेल ही लगाते हैं लोग, थोड़ा कम प्राइस में आपको मिल जाता है, तो आप उसे ऑप्शन को आप कर सकते हो। सो फ्रेंड, उस ऑप्शन को आप अप्लाई कर सकते हो और आप ले सकते हो। करें हम टेन की ये है कारपूल का उपयोग करें। सो फ्रेंड, जैसे अगर आपका ऑफिस थोड़ा दूर है और आप और आपके फ्रेंड या फिर आपके कोई भी साथ वगैरह के जॉब करते हैं वहाँ पर, और आप लोग अपनी अलग-अलग कार से जाते हो, तो आप दोनों लोग एक ही कार से जाओ, जिससे आपका जो खर्चा है वो कम हो जाएगा, आपको आधा-आधा देना पड़ेगा, ठीक है, और पॉल्यूशन भी कम हो जाएगा। एक दिन आप ड्राइव से बच जाओगे, और आपका अगर डेली का दो सौ रुपये का तेल लग रहा है तो आप सौ रुपये में ही निपट जाओगे, आपके हंड्रेड रुपये बच जाएंगे। तो इस तरीके से आप कारपूल का भी उपयोग कर सकते हो। दोस्तों ग्यारह नंबर की बात करें तो यह नियमित व्यायाम और योग करें, ठीक है। अगर आप नियमित व्यायाम और योग करते हो, अपने शरीर का बहुत अच्छे तरीके ध्यान रखते हो, अपने आप हेल्थ के बारे में सोचते हो तो आपको हॉस्पिटल नहीं जाना पड़ेगा, ठीक है, जिससे आप हॉस्पिटल से बच सकते हो। साथ ही डॉक्टर फीस काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव होते हैं तो आप उससे बच सकते हो, इस पर भी आपकी मनी सेविंग हो जाएगी। और पता है अगर आप अच्छे तरीके से फिट रहोगे तो आप ज़्यादातर काम करोगे, जिससे कि मेड वगैरह की नीडेड नहीं होगी आपको, और आप थोड़ा हेल्दी भी रहोगे, ठीक है, उम्र से पहले आप बूढ़े नहीं होगे, जिससे आप थोड़ा स्ट्रांग भी हो जाओगे और आप अपना काम खुद करोगे, ठीक है, इससे भी आप मनी सेविंग कर सकते हो, साथ में आप फिट भी रह सकते हो। दोस्तों बात करते हैं ट्वेल्व की, है अधिक दूरी के लिए पब्लिक ट्रांसपोर्ट का उपयोग करें। जैसे अगर आपको कहीं पर भी जाना है एक सिटी से दूसरे सिटी में, तो अगर आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट का यूज करेंगे, आप इसके लिए बस भी यूज कर सकते हो, ठीक है, इसके लिए आप टैक्सी भी ले सकते हो या फिर ट्रेन का भी यूज कर सकते हो आप जब आप पब्लिक प्लेस का यूज करते हो। सो फ्रेंड जब आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट का यूज करते हो कहीं जाने के लिए तो आपका काफ़ी ज़्यादा खर्चा कम हो जाता है, क्योंकि अगर आप कहीं जा रहे हो अपनी गाड़ी से, उसकी डिस्टेंस काफ़ी ज़्यादा है, अगर आपको वहाँ पे पाँच से दस हज़ार रुपये लग रहे हैं या फिर पाँच से छः हज़ार रुपये लग रहे हैं आपका तेल का आने जाने का, टूल टैक्स भी होता है। अगर आप वही पब्लिक ट्रांसपोर्ट लेकर जाओगे तो आपका हज़ार रुपये में काम हो जाएगा, ठीक है। आप पाँच सौ रुपये तब भी अपना जेब खर्च निकाल लीजिए। चलिए हज़ार रुपये अगर आप जेब खर्च निकाल लोगे, दो हज़ार में आप चले भी जाओगे, चले भी आओगे, जिससे आपका तीन हज़ार रुपये मनी सेव हो जाएगा। तो आप ट्रांसपोर्ट का भी यूज कर सकते हो। सो फ्रेंड कुछ इस तरीके से रही मेरी आज की टिप्स। और फ्रेंड ये सारी टिप्स मैं अपने ऊपर अप्लाई करती हूँ, ठीक है। अगर आपको ये सारी टिप्स अच्छी लगती हैं तो आप कोई ना कोई टिप्स अपने ऊपर अप्लाई करना चाहते हो तो कर सकते हो। अगर आप इसे लिखना चाहते हो तो कहीं पे भी नोट डाउन कर सकते हो। देखिए वीडियो देखने से कोई भी फ़ायदा नहीं होगा जब तक आप इन सारी टिप्स को अपने ऊपर अप्लाई नहीं करते हो। सो दोस्तों ये रही मेरी आज की वीडियो। आई होप आपको वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक करें। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, साथ में बेल आइकन को भी क्लिक करो जिससे टाइम टाइम मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। दोस्तों मिलती हूँ नेक्स्ट अमेजिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you so much.